आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल gk Classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं आरपीएससी के दो लेटेस्ट प्रेस नोट। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये आप देखिए, राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर के द्वारा ये अभी-अभी यानी 13 दिसंबर 2023 को प्रेस नोट जारी किया गया है और ये किससे रिलेटेड है? ये है पुनर्गणना यानी रीटोटलिंग के संबंध में। तो मैं आपको ये पूरी न्यूज़ बताऊं उससे पहले आपको दूसरा जो प्रेस नोट है उसके बारे में बता देना चाहता हूं। आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, आरपीएससी ने अभी-अभी ये प्रेस नोट जारी किया है और ये किससे रिलेटेड है? ये है पशु चिकित्सा अधिकारी भर्ती 2019। दोस्तों, आरपीएससी के द्वारा पशु चिकित्सा अधिकारी भर्ती 2019 के पदों के लिए पांचवें चरण के जो साक्षात्कार है, इंटरव्यू डेट है, उसको घोषित कर दिया गया है। पांचवें चरण के इंटरव्यू 19 दिसंबर 2023 से 21 दिसंबर 2023 तक आयोजित किए जाएंगे। तो साक्षात्कार के समय अभ्यर्थी अपने समस्त मूल प्रमाण पत्र मय फोटो प्रति साथ अवश्य लाएं, अन्यथा साक्षात्कार से वंचित कर दिया जाएगा। अभ्यर्थियों के साक्षात्कार पत्र आयोग की वेबसाइट पर यथासंभव अपलोड कर दिए जाएंगे। आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, जब भी लेटेस्ट अपडेट आएगी मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा। तो ये तो थी आरपीएससी पशु चिकित्सा अधिकारी भर्ती 2019 के पांचवें चरण के इंटरव्यू डेट से रिलेटेड महत्वपूर्ण अपडेट। अब बात करते हैं दूसरा जो प्रेस नोट है, ये आप देख सकते हैं आरपीएससी के द्वारा ये आरएएस 2021 से रिलेटेड है और इसमें क्या कहा है, राजस्थान राज्य एवं अधीनस्थ सेवाएं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2021 के साक्षात्कार परीक्षा परिणाम दिनांक 17/11/2023 में सफल अभ्यर्थियों को नियमानुसार उक्त परीक्षा में प्राप्तांकों की पुनर्गणना यानी रीटोटलिंग कराने हेतु दिनांक 15/12/2023 से दिनांक 26/12/2023 रात्रि 12 बजे तक निम्नानुसार ऑनलाइन अवसर प्रदान किया जाता है। तो दोस्तों, ये आरपीएससी के द्वारा जो आरएएस 2021 का इंटरव्यू के बाद में जो रिजल्ट जारी किया गया था 17 नवंबर 2023 को, तो उसमें जो सफल अभ्यर्थी हैं, अगर उन अभ्यर्थियों में से कोई भी अभ्यर्थी अपने मार्क्स की रीटोटलिंग कराना चाहता है तो उसके लिए आरपीएससी के द्वारा टाइम डिसाइड कर दिया गया है। कोई भी अभ्यर्थी जो है 15 दिसंबर 2023 से लेकर के 26 दिसंबर 2023 तक ऑनलाइन जो है रीटोटलिंग के लिए अप्लाई कर सकता है। ठीक है, इसमें मैं आपको बता दूं कि आपका सिर्फ रीटोटलिंग होगा, प्राप्त अंकों का मार्क्स का सिर्फ रीटोटलिंग होगा, रिवलेशन नहीं होगा, यानी पुनर्मूल्यांकन नहीं होगा। इस बात को आपको विशेष रूप से ध्यान में रखना है। आगे इस प्रेस नोट में क्या कहा है वो देखिए आप कि साक्षात्कार परिणाम में सफल अभ्यर्थियों के उत्तर पुस्तिकाओं में प्राप्त प्राप्तांकों की पुनर्गणना यानी रीटोटलिंग हेतु आयोग की वेबसाइट, ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर एग्जाम डैशबोर्ड के अंतर्गत इंस्ट्रक्शन या लिंक कॉलम में उपलब्ध लिंक को क्लिक करते हुए ऑनलाइन आवेदन करें। तो आपको किस प्रकार से आवेदन करना है ये प्रोसेस बताई गई है। दूसरी बात है, पच्चीस रुपये प्रति प्रश्न पत्र की दर से शुल्क का ऑनलाइन ही भुगतान करें। यानी एक पेपर का अगर आप रिवलेशन करा सॉरी रीटोटलिंग कराना चाहते हैं तो आपको कितना ऑनलाइन शुल्क जमा कराना होगा, पच्चीस रुपये शुल्क जमा कराना होगा। ठीक है, तीसरी बात, ऑफलाइन रूप से प्रस्तुत प्रार्थना पत्र एवं ऑफलाइन रूप से शुल्क स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो रीटोटलिंग के लिए आपको ऑनलाइन ही तो आवेदन करना है, ऑनलाइन ही शुल्क जमा कराना है। ऑफलाइन मोड में न तो आपका प्रार्थना पत्र स्वीकार किया जाएगा, न आपका शुल्क स्वीकार किया जाएगा। ठीक है, राजस्थान राज्य एवं अधीनस्थ सेवाएं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा द्वारा सीधी भर्ती नियम 1999 के नियम 18 खंड 1 में उत्तर पुस्तिकाओं के प्राप्तांकों की पुनर्गणना यानी रीटोटलिंग का प्रावधान किया गया है। उक्त नियम में उत्तर पुस्तिकाओं के पुनर्मूल्यांकन यानी रिवलेशन को अनुमत नहीं किया गया है, अतः पुनर्मूल्यांकन यानी रिवलेशन संभव नहीं होगा। तो ये जो रूल है नियम 1999 खंड 18 1, ठीक है, इसके तहत आपका सिर्फ रीटोटलिंग होगा यानी पुनर्गणना होगी, मार्क्स की पुनर्गणना होगी, रीटोटलिंग होगा, उत्तर पुस्तिकाओं का पुनर्मूल्यांकन यानी रिवलेशन नहीं होगा। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो रीटोटलिंग के लिए ही आवेदन आप कर सकते हैं, रिवलेशन नहीं हो सकता है। रिवलेशन के लिए आवेदन न मांगे गए हैं, ना आप रिवलेशन के लिए कर सकते हैं, सिर्फ रीटोटलिंग इसके अंदर किया जाएगा। यानी आपके प्रश्न पत्र में आपने जो लिखा है और उसमें एग्जामिनर ने जो नंबर दिए हैं, अगर उनके अंदर जोड़ के अंदर कोई मिस्टेक है, ठीक है, टोटलिंग के अंदर अगर कोई मिस्टेक है तो उसके अंदर करेक्शन हो सकता है, बाकी दोबारा जो है रीचेक कॉपी नहीं होगी। ठीक है, तो ये थी आपके लिए आरपीएससी दो भर्ती परीक्षाओं से रिलेटेड लेटेस्ट प्रेस नोट। इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी अभ्यर्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद।